जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं OROP। अगर आप ex servicemen हैं और आप वन रैंक वन Pension की नोटिफिकेशन के बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो ये वीडियो केवल आपके लिए है। तो दोस्तों वन रैंक वन Pension की जो है वो official press release Press Information Bureau Ministry of Defence की तरफ से आ चुकी है और आज की इस वीडियो में हम इसी से रिलेटेड जो है आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं। तो दोस्तों यह है वो Press Information Bureau Defence Wing के द्वारा जारी प्रेस रिलीज, जिसमें आपके लिए वन रैंक वन Pension में क्या क्या आपको बेनिफिट्स मिलने वाले हैं, जो रिवाइज हुआ है उसके बारे में पूरी जानकारी दी गई है। तो ये दोस्तों फ्राइडे 23 दिसंबर 2022 के लिए नोटिफिकेशन आई थी। तो इसके कुछ मेन मेन पॉइंट्स में हम पहले नज़र डाल लेते हैं, उसके बाद में आपके लिए डिटेल में बताएंगे। Union Cabinet approves revision of pension of armed forces pensioners, family pensioners under one rank one pension with effect from July 1, 2019, यानी कि 1 जुलाई 2019 से जो है वो इस Pension के लिए रिवाइज कर दिया गया है। अब बात करते हैं दोस्तों हम आगे, Armed forces personnel retired up to 30 June 2019 to be covered. ठीक है, तो अगर आप 30 जून 2019 तक रिटायर हुए हैं तो आप इसमें कवर हो रहे हैं। ओवर 25.13 यानी कि करीब 25,13,000 टू बी बेनिफिटेड। तो 25,13,000 लगभग इसमें जो पेंशनर्स हैं वो इससे बेनिफिट होगा उनके लिए। और यहाँ पर दोस्तों दिया गया है 23,638 crore to be paid as arrears from July 2019 to June 2022। मतलब 23,638 करोड़ का जो है वो Arrear आपको दिया जाएगा। अब ये Arrear भी दोस्तों आपके लिए 6 मंथली की 4 किस्तों में दिया जाएगा। आगे की वीडियो में हम इसके बारे में भी जानकारी आपको देंगे। तो दोस्तों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो है वो वन रैंक वन Pension के लिए अप्रूव कर दिया है और इसमें जो है दोस्तों आपके लिए 1 जुलाई 2019 से आपके लिए जो है वो आपकी Pension को रिफिक्स कर दिया गया है। ठीक है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक पॉइंट है जो कि PMR के लिए है, यानी कि प्रीमेच्योर रिटायरमेंट के लिए। ठीक है, तो अगर दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं the armed forces personnel retired up to 30 June 2019, ठीक है, एक्सक्लूडिंग लिखा हुआ है साफ साफ यहाँ पे, एक्सक्लूडिंग प्रीमेच्योर यानी कि PMR retired with effect from 1 July 2014। तो 1 जुलाई 2014 के बाद में जो PMR आए हैं उनके लिए इस स्कीम से बाहर रखा गया है, उनके लिए वन रैंक वन Pension का कोई भी लाभ नहीं मिलेगा। ठीक है, चलिए अभी चलते हैं दोस्तों हम आपके लिए उस टेबल पे जहां पर इसके बारे में कुछ डिटेल्स में आपके लिए दिया गया है। ठीक है, उससे पहले दोस्तों मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा, arrears will be paid in 4 half yearly instalment. मतलब जो आपके एरियर बन रहा है वो आपको 4 हाफ ईयरली इंस्टॉलमेंट में दिया जाएगा। However all the family pensioners including those in receipt of special oblique liberalised family pension and gallantry award winners shall be paid arrears in one instalment. मतलब अगर आप गैलेंट्री अवार्ड विनर्स हैं, स्पेशल फैमिली Pension या फिर लिबरलाइज्ड फैमिली Pension पा रहे हैं, तो आपके लिए जो एरियर है वो 4 किस्तों में नहीं, एक ही इंस्टॉलमेंट में आपको पूरा का पूरा एरियर जो है वो दे दिया जाएगा। ठीक है, एक्सपेंडिचर का हमें कुछ नहीं करना है, इसलिए हम इसको छोड़ देते हैं। अभी सीधे सीधे हम आ जाते हैं अपनी टेबल पे। Rank wise likely estimated increase in rupees in service pension under one rank one pension with effect from July 1, 2019। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर सिपाही से लेकर लेफ्टिनेंट जनरल तक की जो Pension जितनी बन रही है और उनको कितना एरियर मिलेगा और उनकी जो है वो रिवाइज्ड होने के बाद में Pension कितनी हो जाएगी यहाँ पर दिया गया है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर सिपाही की दी गई है। कोई भी ऐसा बंदा जो कि दोस्तों सिपाही से रिटायर हुआ है, ठीक है, 1 जनवरी 2016 को अगर उसकी Pension 17,699 थी तो उसको 1 जुलाई 2019 को रिवाइज करके 19,726 रुपये कर दिया। ठीक है, उसके बाद में ये फिर से रिवाइज हुई 20,394 रुपये कर दिए 1 जुलाई 2021 के लिए। ठीक है, तो इनके लिए 1 जुलाई 2019 से 30 जून 2022 तक का जो एरियर्स मिलेगा सिपाही के लिए वो 87,000 रुपीज़ मिलेगा। इसी तरह से दोस्तों नायक हैं। अब आप नायक का देख सकते हैं, Pension इनकी थी दोस्तों 1/1/2016 के लिए 18,427 रुपये, जो कि 1 जुलाई 2019 को रिवाइज होकर हो गई 21,101 रुपये। उसके लिए 1 जुलाई 2021 को फिर से रिवाइज किया गया है, 21,930 रुपये कर दी जाएगी। और यहाँ पर दोस्तों इनको जो एरियर मिलेगा वो 1,14,000 रुपये मिलेगा। ठीक, उसके बाद में आते हैं हम हवलदार पे। अगर आप हवलदार से रिटायर हैं, 1/1/2016 को आपकी Pension 20,066 रुपये थी, तो 1 जुलाई 2019 को आपकी Pension हो जाएगी 21,782 और 1 जुलाई 2021 के लिए आपकी रिवाइज्ड होकर जो Pension हो जाएगी वो हो जाएगी दोस्तों 22,294 रुपये। ठीक है, लाइकली एरियर्स, तो आपको जो एरियर्स मिलेगा वो करीब 70,000 रुपये मिलेगा। इसी तरह से दोस्तों सभी के नायब सूबेदार, सूबेदार, मेजर, लेफ्टिनेंट जनरल, कर्नल सभी के यहाँ पे जो है लेफ्टिनेंट जनरल तक की Pension दी गई है। दोस्तों अब मैं आपको एक पॉइंट बता देना चाहता हूँ अपने बारे में।
मैं दोस्तों इंडियन आर्मी में हवलदार क्लर्क हूँ और इस समय ऑन सर्विस हूँ। तो ये जो मैं आपको न्यूज़ देता हूँ ये बिल्कुल 100% सही होती हैं और मेरी सेल्फ स्टडी की हुई होती हैं, ठीक है। तो अगर आपको दोस्तों इस वीडियो में कोई भी जानकारी चाहिए आपकी Pension से रिलेटेड, तो आप अपना मुझे आर्मी नंबर, रैंक और जो भी डिटेल होगी मैं आपसे ले लूँगा। आप मेरा व्हाट्सअप नंबर नोट कर सकते हैं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं अपना व्हाट्सअप नंबर दे दूँगा। आप कोई भी सवाल मुझसे पूछ सकते हैं आपकी Pension से रिलेटेड, या फिर कोई भी समस्या हो आपकी सर्विस से रिलेटेड आप हमसे पूछ सकते हैं, ठीक है। अब दोस्तों लास्ट पॉइंट पे चलते हैं। यहाँ पर आपने गौर किया होगा कि सिपाही, नायक, हवलदार, नायब सूबेदार, सूबेदार, मेजर और मेजर, यहाँ पर ऑनरेरी लेफ्टिनेंट, ऑनरेरी कैप्टन के लिए जो है वो कोई भी कॉलम नहीं दिया गया है। और यहाँ पर आपने एक चीज़ और नोट की होगी कि जो नायक का Arrear है वो 1,14,000 है, बाकी हवलदार का, नायब सूबेदार का, इनका सबका जो है वो कम है, ठीक है। तो ये क्या प्रॉब्लम है इसको दोस्तों हो सकता है एक दो दिन में हमें पता चल जाए, कोई नोटिफिकेशन आए जिससे इसको क्लियर कर दिया जाए। अगर कुछ क्लियर होता है कि यहाँ पर नायक का Arrear 1,14,000 और हवलदार और नायब सूबेदार का Arrear कम क्यों है, तो वो भी आपके लिए जो है वो बता दिया जाएगा। तो आप दोस्तों डिफेंस या फिर आर्मी या फिर आपकी Pension या फिर जो भी दोस्तों एक डिफेंस से संबंधित न्यूज़ है उसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों आप मुझसे बहुत सारे बेनिफिट्स इस चैनल के द्वारा पा सकते हैं। तो चलिए उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।